गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, ओनलें लर्निंग चैनल में आप सभी का स्वागत है, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है, तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल लेखनी है कि शीत युद की समाप्ति वा समाधान एशिया की घटनाओं तथा अफगानिस्तान से सोवियत सैना की वापसी से ही हुआ है, अफगानिस्तान में लंबे अर्षे तक चला युद सोवियत संग के अस्तित्व के लिए कश्टदाई और मुश्किल हो गया, इस भय लावे युद से सोवियत सैनाओं की वापसी से अनेक घटनाओं ने जन्म लिया, जिनकी परिनती शीत युद की समाप्ति से हुई, तथा जिस से जर्मनी का एकी करण तथा सोवियत संग का विगठन शामिल है, संक्षेप में शीत युद का और इस तनाव का एशिया की एकता पर दूरगामी परभाव पड़ा, एशिया के सभी देश यहे चाहते थे की शेत्र में शान्ती बनी रहे, चीन और सोवियत संग का सीमा विवाद, चीन और वियतनाम का जगडा और भारत वा चीन का सीमा विवाद उस समय की परिस्तितियों को स्पष्ट करता है, इस तरह से पाकिस्तान, पूरी तरह से थाईलैंड और फिलिपिन्स के साथ अमरीका के खेमे में चला गया था, जपान अपने आर्थिक और व्यपारिक संबंधों के कारण पश्चिम के देशों में सामिप्प्य स्थापित कर रहा था, इससे एशिया की एकता को एक नया धक्का लगा है, क्योंकि एशिया के देश अलग-अलग खेमों में बट गए थे, 1960 के दशक में एक नया मोड आया, जब शीत यूद के समय में आसियान के नाम से एक नए गुट का प्राधुर्भव हुआ, इससे दक्षणी पूर्वी एशिया के देशों में नए आर्थिक और सुरक्षा संबंधी पर्यास किये गए, इन देशों में सांस्कृतिक एक रूपता की वजह से भी एक नए गुट ने जनम लिया, लेकिन यह कहना कठिन होगा की इन दक्षण पूर्वी एशियाई देशों से समूचे एशिया की पहचान या एकता बनाने में साहता मिली है या उससे धक्का लगा है, क्योंकि इन देशों ने अपनी नीती बहुत स्पष्ट नहीं की और केवल अपने ही गुट के अंदर भूमी पुत्र नीती को जनम दिया, भारत भी अब आसियाँ का सहयोगी सदस्य बनने जा रहा है, भारत की पहल से दक्षिन एशियाई सयोग संगठन सार्क की स्थापना सन 1985 में की गई, जिसके फल सवरूप बडोसी देशों के आपसी सयोग के लिए नया वातावरण तयार हुआ, यहे पर्यास शने शने उप्योगी रूप लेता जा रहा है, जो एशिया की पहचान बनाने की और महत्वपूर कदम है, वेपार, निवेश, तकनीकी ज्यान, संचार, माध्यमों में बडोतरी ने विश्व गाओं के विचार को भी पैदा किया, बढ़ते हुए वेपार, निवेश, संचार, एवं विज्यान की आधुनिक तकनीकों ने पूरी दुनिया में एक दूसरे पर निर्भर रहने के नए विचारों को जन्म दिया, अंग्रेजी, भाषा, होलीवुड, कंप्यूटर्स और उभोकता, संस्कृती ने पूरे विश्व को परभावित किया, जिससे देशों में फासले कम हुए, संस्कृती और सभ्यता भी परभावित हुई, हो सकता है कि इसके अच्छे परिणाम ना हो, ऐसी भी आशंका की ज उधारन तह, जपान दूसरे महायुद तक अपनी संस्कृती और सभ्यता वा संयुक्त परिवार जैसी अधारबूत समाजिक माननेताओं को केवल अपनाए हुए नहीं था, बलकि उससे चिप्टा हुआ था, लेकिन जपान जैसे सभ्यता वाले देश भी यूरोप के परभ भाव से बच नहीं सके, श्टॉप, दोस्तो, पीडियाफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बोक्स में नीचे मिल जाएगा, वीडियो आपको कैसी लगी, और आप किस टोपिक पर वीडियो चाहते हैं, और कितनी स्पीड में वीडियो को चाहते हैं, कमेंट बोक्स में धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में